डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं the search for genetic material. इस टॉपिक को पढ़ने से पहले ये ज़रूरी है कि हम बात करें ग्रेगर जॉन मेंडल की और मिर्सर की। आपको पता है कि ग्रेगर जॉन मेंडल, उन्होंने लॉस ऑफ इनहेरिटेंस दिए थे और मिर्सर जिसकी हम बात कर रहे हैं उन्होंने न्यूक्लिन की खोज की थी और ये दोनों काम लगभग एक साथ हुए थे। लेकिन डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है ये प्रूव करने के लिए बहुत लंबा समय लगा। अगर हम 1926 की बात करें तो ये जो रिसर्च थी कि जेनेटिक मटेरियल कौन सा होगा ये मॉलिक्यूलर लेवल पे पहुँच गई और इसके लिए ग्रेगर मेंडल, वॉल्टर सटन और थॉमस हंट मॉर्गन की अगर हम बात करें तो उनकी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा रही, क्योंकि वो इस सर्च को ले गए क्रोमोसोम के लेवल तक। और जब हम क्रोमोसोम के लेवल की बात करते हैं तो वहाँ पे हम न्यूक्लियस के अंदर पहुँच जाते हैं। लेकिन एक्चुअली कौन सा मॉलिक्यूल जेनेटिक मटेरियल होता है इसकी खोज अभी भी नहीं हुई थी अगर हम 1926 की बात करें तो। आज हम जो मेन बात करने जा रहे हैं वो TRANSFORMING PRINCIPLE की बात हम करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें TRANSFORMING PRINCIPLE, ये बेसिकली फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने 1928 में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए और अगर हम उन एक्सपेरिमेंट्स की बात करें तो उन एक्सपेरिमेंट के द्वारा ये प्रूव कर दिया गया कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ है जो एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में चली जाती है, या ऐसी चीज़ जिसकी वजह से बैक्टीरिया अपना रूप बदल लेता है। और वो कौन सी चीज़ है वो हम इस एक्सपेरिमेंट में पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो Frederick Griffith in 1928 conducted a series of experiments with Streptococcus pneumoniae. तो जिस बैक्टीरिया पे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए वो बैक्टीरिया था स्ट्रेप्टोकोकस निमोनियाई। अब अगर हम स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया की बात करें तो it is a bacterium responsible for pneumonia, मतलब ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जो निमोनिया कॉज करता है। And Griffith witnessed miraculous transformation in the bacteria. अब बैक्टीरिया ने एक मिराकुलस ट्रांसफॉर्मेशन दिखाई और वो क्या ट्रांसफॉर्मेशन थी ये धीरे-धीरे आपको समझ आ जाएगा। During the course of his experiment a living organism that is bacteria had changed in physical form. कि जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए तो उन्होंने प्रूव कर दिया कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि एक बैक्टीरिया है वो कैसे अपनी फिजिकल फॉर्म को चेंज कर देता है। ये ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट से प्रूव हुआ। अब देखिए हम बात करें कि एक्सपेरिमेंट क्या थे? He grew Streptococcus pneumoniae bacteria on a culture plate. अब जब उन्होंने कल्चर प्लेट पर स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया बैक्टीरिया को ग्रो किया तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर दो कॉलोनीज बनी। अब जो दो कॉलोनीज बनी बैक्टीरिया की, वो कौन-कौन सी बनी? एक कॉलोनी स्मूथ शाइनी कॉलोनी और जो दूसरी टाइप की थी वो थी रफ कॉलोनीज। मतलब दो डिफरेंट टाइप की कॉलोनीज तैयार हुई। अब यहाँ पर हम उनको एस स्ट्रेन और आर स्ट्रेन कहेंगे। एस स्ट्रेन एक आर, एक चीज आप जरूर समझें कि एस स्ट्रेन जो है वो विरुलेंट है। विरुलेंट का मतलब होता है कि वो हार्मफुल है, एक्सट्रीमली हार्मफुल है। और जो आर स्ट्रेन है वो नॉन विरुलेंट है। आर स्ट्रेन का मतलब हुआ रफ और वो नॉन विरुलेंट है। अब जो एस स्ट्रेन है और आर स्ट्रेन है, इन दोनों बैक्टीरिया में क्या फर्क है? जो एस स्ट्रेन वाले हमारे पास बैक्टीरिया होते हैं उनमें एक म्यूकस का कोट होता है जो कि उनको स्मूथ बनाता है, उनकी वॉल को स्मूथ बनाता है, और म्यूकस एक पॉलीसेकेराइड होता है। जबकि आर स्ट्रेन के केस में अगर हम देखें तो उनकी ऐसा कोई कोट नहीं होता है, इसलिए उनको रफ कॉलोनीज कहा जाता है, जबकि एस स्ट्रेन वालों को स्मूथ कहा जाता है। और स्मूथ होने की वजह यह कि, कि उनमें एक जो कोट होता है वो किस चीज़ का होता है, वो पॉलीसेकेराइड का कोट होता है, म्यूकस का कोट होता है। अब उन्होंने क्या किया, mice infected with S strain die from pneumonia but with R strain do not develop pneumonia. अगर हम बात करें तो जो एस स्ट्रेन वाले बैक्टीरिया थे, अगर उनसे हम माइस को क्या करें, इन्फेक्ट करें, तो वो जो माइस थे वो डेड हो गए, मतलब मर गए हो। क्यों? क्योंकि हमने पहले बोला कि जो एस स्ट्रेन है वो एक विरुलेंट स्ट्रेन है। विरुलेंट का मतलब होता है कि वो हार्मफुल है, एक्सट्रीमली हार्मफुल है। तो जैसे ही एस स्ट्रेन से उनको इन्फेक्ट किया तो उनमें निमोनिया हुआ और वो निमोनिया की वजह से मर गए। लेकिन क्योंकि जो हमारे पास आर स्ट्रेन है वो नॉन विरुलेंट थी, जब हमने माइस को उनसे इन्फेक्ट किया तो वो जीवित रहे, उनको निमोनिया नहीं हुआ और वो जीवित रहे। तो अब इसके बेसिस पे क्या हुआ, देखिए यहाँ पे हम केवल ये दिखा रहे हैं कि जब आप क्या कर रहे हैं कि एस स्ट्रेन से आप उनको इन्फेक्ट कर रहे हैं माइस को तो वो डेड हो जाते हैं, जबकि अगर आप आर स्ट्रेन से देखें तो वो लाइव रहते हैं। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की। मॉडिफिकेशन क्या की, Griffith was able to kill the bacteria by heating them. अब कौन से बैक्टीरिया, उन्होंने क्या किया, जो एस बैक्टीरिया थे उन्होंने उनको पहले किल किया, और उन्होंने देखा कि जब हम उन heat and killed S strain bacteria को इंजेक्ट करते हैं माइस के अंदर, तो mice did not, you can say the mice were alive. मतलब अगर हम एस स्ट्रेन से उनको क्या कर रहे थे, एस स्ट्रेन से उनको हम इन्फेक्ट कर रहे थे लाइव से, तब तो माइस डेड हो रहे थे। जब हमने एस स्ट्रेन को कर दिया हीट एंड किल्ड, तो वहाँ पर माइस जो है वो लाइव थे। यहाँ पे रिजल्ट उनका चेंज हो गया। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखिए यहाँ पे आप सिंपल देख सकते हैं कि अगर एस स्ट्रेन है, पर ये कौन सी एस स्ट्रेन है, मतलब हीट एंड किल्ड है, इसको इंजेक्ट कर दिया मैंने माइस के अंदर, और जो माइस थे वो कैसे थे, लाइव थे। अब देखिए उन्होंने एक थोड़ी सी और मॉडिफिकेशन की। क्या मॉडिफिकेशन की, एस स्ट्रेन वाले बैक्टीरिया पर वो कैसे थे, वो थे हीट एंड किल्ड, उनको मिलाया लाइव आर स्ट्रेन के साथ। मतलब यहाँ पे S strain plus R strain, दो डिफरेंट टाइप के बैक्टीरिया का उन्होंने मिक्सचर बनाया, पर उसमें एक मॉडिफिकेशन की थी, जो एस स्ट्रेन वाले थे वो हीट एंड किल्ड थे और आर स्ट्रेन वाले थे लाइव। इनका मिक्सचर बनाया और उससे उनको इंजेक्ट किया माइस को। उन्होंने देखा कि माइस जो थे वो डेड हो गए। अब इसमें आप देखिए, अगर हम सिंपल एस स्ट्रेन से उनको इंजेक्ट करते हैं, उनको इन्फेक्ट करते हैं, तो उनकी डेथ हो जाती है। अगर हम एस स्ट्रेन को ही हीट और किल कर दें तो वहाँ पर जो है माइस को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो लाइव रहते हैं, मतलब उनको निमोनिया नहीं होता और उस वजह से वो जीवित रहते हैं। पर अगर हम क्या करें, आर स्ट्रेन से इंजेक्ट करें तो आर स्ट्रेन वाले भी उनकी कोई डेथ नहीं होती, क्योंकि वैसे भी आर स्ट्रेन जो है वो नॉन विरुलेंट स्ट्रेन है, तो वो भी लाइव रहते हैं। लेकिन जैसे ही उन्होंने क्या किया, उन्होंने एस स्ट्रेन को हीट एंड किल किया और उसको मिलाया आर स्ट्रेन लाइव के साथ और फिर माइस के अंदर इंजेक्ट कर दिया, तो उन्होंने देखा कि जो माइस थे अब वो मर गए, उनकी डेथ हो गई। तो इसका मतलब है जो मिक्सर है वो ज़्यादा विरुलेंट बन गया। अब कैसे, he recorded living S bacteria from the dead mice. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने इंजेक्ट तो किया था मिक्सर, और उस मिक्सर में हीट एंड किल्ड जो था वो एस बैक्टीरिया थे, पर उन्होंने देखा कि जब हमारे पास जो डेड माइस थे जिनको लाइव एस बैक्टीरिया नहीं दिए गए थे, वो उनकी बॉडी के अंदर लाइव एस बैक्टीरिया मिले। अब देखिए इससे क्या उन्होंने कंक्लूड किया, उन्होंने कंक्लूड किया that the R bacteria somehow Been transformed by heat killed S strain bacteria, कि मतलब जो heat and killed S strain bacteria थे उन्होंने किसी न किसी रूप में आर को भी एस में बदल दिया, उनको ट्रांसफॉर्म कर दिया। Some transforming principle transferred from the heat killed S strain had enabled the R strain to synthesize a smooth polysaccharide coat and become virulent. तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई चीज़ ऐसी गई जिसको उन्होंने बोला, ग्रिफिथ ने बोला ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, वो कहाँ से गई? वो heat and killed S strain से गई और उसने आर स्ट्रेन की मदद की कि उसके बाहर से भी वो स्मूथ म्यूकस का कोट या पॉलीसेकेराइड का कोट डेवलप हो जाए, सिंथेसाइज हो जाए, और वो जो आर स्ट्रेन थी वो अब चेंज हो गई एस स्ट्रेन में और वो विरुलेंट बन गई। इस वजह से जो माइस थे वो डेड हो गए। उन्होंने बोला कि this must be due to the transfer of genetic material. पर वो जेनेटिक मटेरियल कौन सा था वो अभी तक डिफाइन नहीं हुआ था। तो देखिए मैं लास्टली इस एक्सपेरिमेंट को कंक्लूड कर रहा हूँ कि उन्होंने क्या किया। सबसे पहले उन्होंने बैक्टीरिया का कल्चर तैयार किया। उन्होंने देखा कि एक एस टाइप की कॉलोनीज बनी जो कि वेरुलेंट थी, और एस की जो कॉलोनी थी उनको स्मूथ इसलिए बोला गया क्योंकि उनके वॉल में बाहर से म्यूकस का कोट था और म्यूकस एक पॉलीसेकेराइड है, इस वजह से वो स्मूथ और शाइनी नजर आ रही थी। जो कि आर स्ट्रेन थी वो आर स्ट्रेन में ऐसा कोई कोट नहीं था, इसलिए वो नॉन विरुलेंट थी और उसको रफ स्ट्रेन की कॉलोनी बोला गया। सबसे पहले उन्होंने जब माइस पे एक्सपेरिमेंट की, जब एस स्ट्रेन लाइव का उन्होंने इन्फेक्ट किया तो उन्होंने देखा कि माइस डेड हो गए, लेकिन जब आर से कर रहे थे तो वो लाइव थे। अब उन्होंने क्या किया, इस एस स्ट्रेन को क्या कर दिया, हीट एंड किल किया, और जब माइस को इंजेक्शन लगाया तो उन्होंने देखा कि वो माइस बिल्कुल जीवित रहे, वो उन, उनको निमोनिया नहीं हुआ और उनकी डेथ नहीं हुई। फिर उन्होंने थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की कि एस को लिया हीट एंड किल्ड और इसको मिलाया लाइव आर स्ट्रेन के साथ। अब यहाँ पर रिजल्ट बिल्कुल डिफरेंट हो गए। रिजल्ट क्या हुए कि जी जो आर स्ट्रेन वाले थे अब वो विरुलेंट बन गए और जो माइस थे वो डेड हो गए। तो उन्होंने ये कंक्लूड किया कि कोई ना कोई चीज़ ऐसी जो एस स्ट्रेन से जाती है और वो आर को भी एस बना देती है, मतलब आर को क्या करती है, वो इनेबल कर देती है ताकि वो अपने वॉल के बाहर म्यूकस का कोट बनाए, और उसको उन्होंने बोला ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल। और उन्होंने बोला कि ये जो होगा ये जेनेटिक मटेरियल है, पर इसका बायोकेमिकल नेचर क्या होगा ये इसके एक्सपेरिमेंट से, ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट से प्रूव नहीं हो पाया। Thank you very much.